डे 55 अप ग्रोइंग 100 डॉलर्स अकाउंट तुद 100,000 डॉलर्स और इफ यू रिमेंबर मैंने बताया था कि GBPGPY जो है वो ये लेवल टेस्ट करने के लिए आ सकता था तो जब भी यहां पर रिट्रेस्मेंट होती थी तब हमें अपोर्चनिटी थी कि हम यहां पर सेल कर सकत है उपर की तरफ तो हमारा व्यू गोल्ड की तरफ थोड़ा चेंच हो सकता है डिपेंट्स ऑन दी मार्केट कंडिशन अभी देखते है कि क्या किस तरीके से बिहेव करता है मार्केट और यहां पर देखो GBPGPY भी हम देखते है अगर बगे बिगर टाइम फ्रेम पर तो मै यह इतना अच्छा अनलिस था हमारा लेकिन सिफ न्यूस की वाज़ा से वह पूरा फक अप हो गया और हमारा टूएटी डॉलर्स के राउंड जी बीजे प्यूआ में लॉस हुआ तो न्यूस के पहले ट्रेड नहीं लेना है न्यूस हो जा एक बार उसके बाद आप एक दो नो बजे नूस है और 9 बजे लेकिने कब यूज है तो तो दीक हैंपर तो देखतें यहां पर साथ बजे बनार यूसे तो हम उसके पहले ही त्रेड लेविस अगर 22 मिलता है तो और अगर हमें पांच बज और हम देखेंगे कि 7 बजे के बाद मतलब रात को 8-9 बज अगर हमें ट्रेड मिलती है तो डिफिनिटले आपे हम ट्राइ करेंगे ट्रेड करने का तो लेट्स को वाई जीवीपी जेपी वाई पर मैं यहां पर सेल के इंट्री कर रहा हूँ विज तू लॉट्स क्योंकि जैसे कि मैंने बूला यहां तक आ सकता है तो देट सी एक हैंकि इस ऐड्रेड को भी ख्लीन रेंज और आप देख सकता है मैंने मेरे स्टूडंस के ग्रूप में भी यह त्रेड पोस्ट किया था और मैंने यह आप से बताहा है तकि छे बजें आम ऐसीट कर देंगे क्योंकि market में news है और आप देख सकते हो GBP GPY पर almost 1 raise to 2 hit हुआ है और मैंने ये जब trade 1 raise to 1 पर था तब मैंने exit कर दिया था क्योंकि market में news है तो हमारा profit है GBP GPY के trade में 200 dollars in our account तो 7 बजे news हो जाने के बाद हम 1 या 2 hours के बाद अगर कुछ setup बनता है gold में तो उसमें trade करेंगे लेक्सी क्या होता है अगर नहीं करता हूं trade तो that's it for today guys see you in the next one